हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, स्वागत है आपका Jyoti ki pakshala में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके साथ शेयर करने जा रही हूँ लौकी की चिले की रेसिपी, जो कि बहुत ही टेस्टी लगता है और हेल्दी भी होता है। और एक बार आप इस तरह से बना के देखिएगा, बच्चे बड़े जो नहीं भी लौकी खाते होंगे वो भी मांग मांग कर खाएंगे। फ्रेंड्स, छोटी सी रिक्वेस्ट है, रेसिपी अच्छी लगेगी तो प्लीज़ वीडियो को सपोर्ट कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए ले लेंगे फ्रेश लौकी, जिसमें बीज ना हो ज़्यादा, और उसे धोकर छील लेंगे, ये देखिए इस तरह से। और उसके बाद बारीक वाले ये ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। ये देखिए, अब इसे साइड रखते हैं और एक चॉपर ले ले रहे हैं। तो आप चाहें तो चॉपर नहीं हो तो आप चाकू से भी कट कर सकते हैं। बारीक प्याज को मैं यहाँ चॉपर में कर रही हूँ। तो एक बड़ा प्याज या दो छोटा प्याज, तीन हरी मिर्च, तो मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिएगा। तो ये देखिए बहुत जल्दी इस पर चॉप हो जाता है। तो अब हम लौकी को डाल लेंगे एक बड़े से बर्तन में, उसका पानी बिल्कुल भी नहीं निकालेंगे। उसमें डाल देंगे हमने जो चॉप किया था प्याज उसे, और दो कप गेहूं का आटा, स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे, एक छोटा चम्मच अजवाइन को इस तरह से हाथों पे रब करके डालेंगे, इससे टेस्ट अच्छा आएगा। आधा छोटा चम्मच कलौंजी डालेंगे। और चॉपर में ढेर सारा प्याज लगा हुआ था तो थोड़ा सा पानी डालकर मैं डाल दे रही हूँ। अब क्या करेंगे, हाथों से इसे मिक्स करेंगे।
हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद ये देखिए इस तरह से हाथों से कर लेने से ना, हाथ से कर लेने से इसमें लम्स नहीं पड़ेंगे और अच्छे से मिक्स हो जाएगा। ये देखिए अब हम इसमें और पानी डालेंगे और इसको पतला करेंगे, क्योंकि इसे चीला बनाना है ना, तो इसलिए चीला की कंसिस्टेंसी इसका कर देंगे। तो टोटल मैंने यहाँ पे ढाई कप पानी डाला है। अब डालेंगे इसमें हम एक छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और एक गाजर बारीक घिस करके, प्याज हमने पहले ही डाला है, अगर आपके पास कैप्सिकम हो तो आप उसे भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा धनिया पत्ता,
धनिया पत्ता, प्याज मिर्ची तो हमने पहले ही डाला है। एक छोटा चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर जो कि तीखा नहीं है। अब इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और लास्ट में ये देखिए एक छोटा चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। तो अगर आप सरसों का तेल खाते हैं तो एक ज़रूर डालिएगा, और नहीं खाते हैं तो एक चम्मच घी डाल दीजिएगा। अब देखिएगा कि बहुत ही टेस्टी और बढ़िया चीला बनके तैयार होगा आपका। तो इस तरह से मिक्स कर लेंगे।
और फिर हम चलते हैं गैस चूल्हा की तरफ। तो मैं यहाँ दोनों साइड में तवे को डाल रही हूँ, पैन को, और उस पर तेल डाल देंगे। अच्छे से जब गर्म हो जाएगा तो उसके बाद थोड़ा सा सफ़ेद वाला तेल डालेंगे और फिर डाल देंगे बैटर को। तो मुझे जब जल्दी बनाना होता है ना तो दोनों साइड तवा चढ़ा करके एक बार में दो दो निकल जाता है। तो आप भी ऐसे कर सकते हैं अगर जल्दी हो तो, अदरवाइज़ आप एक पे ही कर सकते हैं। तो इस तरह से फैला देंगे और इसे कवर कर देंगे दो से तीन मिनट के लिए। दो से तीन मिनट के बाद इसे हम पलटेंगे, तुरंत से नहीं पलटेंगे, दो से तीन मिनट के बाद इस तरह से पलट लेंगे और इसी तरह से अलटते पलटते हुए इसे अच्छे से सेक लेंगे। ये कच्चा नहीं रहना चाहिए। तो फ्लेम को मीडियम टू लो रखेंगे, हाई फ्लेम पे नहीं करेंगे। तो ये देखिए एक चिला हमारा बनके तैयार है। तो फिर इसी तरह से और भी चिला बना लेंगे। फ्रेंड्स एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरह से। जो लोग लौकी नहीं खाते हैं ना वो भी खाने लगेंगे और ये बहुत हेल्दी भी होता है। तो इसी तरह से ये देखिए दोनों साइड बनाने से ना जल्दी जल्दी बन के तैयार हो जाता है। और मैं इसे सुबह के टाइम में बना रही थी, तो थोड़ा सुबह के टाइम में जल्दी जल्दी रहता है ना। तो आप देख सकते हैं कितना जल्दी बन के तैयार हो गया है और देखने में भी कितना बढ़िया लग रहा है ना, आप देख सकते हैं। तो जितना बढ़िया देखने में लग रहा है उतना ही बढ़िया खाने में भी लगता है। तो चलिए अब हम क्या करेंगे, अब मैं आपको लोहे के तवे पे बना के दिखा रही हूँ। तो तवे को अच्छे से गर्म करेंगे, एक छोटा चम्मच तेल डाल देंगे और तेल जब गर्म हो जाएगा तो हम इसमें बैटर डालेंगे। इस तरह से अगर डालेंगे ना तो तवे पे बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा, पहली बार में ही परफेक्ट बनेगा। इस तरह से जब तवा हमारा गर्म होना चाहिए और तेल डालते हैं तो तेल भी अच्छे से गर्म होना चाहिए। अब इसे कवर करके फिर उसी तरह से इसे भी अलटते पलटते हुए सेक लेंगे। आप इस चीले को दही के साथ या फिर हरी चटनी के साथ खा सकते हैं। ये देखिए कितना टेस्टी लग रहा है ना। तो इसी तरह से हमने सारे चीलों को बना के तैयार कर लिया है। तो चलिए अब मैं इसे सर्व कर रही हूँ। ये होममेड दही है।
तो दही के साथ और अचार के साथ। कैसी लगी मेरी आज की रेसिपी प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। और थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो ये लीजिए, बहुत ही टेस्टी लौकी का चीला बनके तैयार है। आप इसे ग्रेवी वाली सब्ज़ी के साथ भी खा सकते हैं। आप इसे दही के साथ भी खा सकते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय।